मधुबन के बाबा, मधुबन के बाबा, मुरली वाले आपका क्या कहना? आपका क्या कहना?
ओम शांति। मुरली सुनने वाले सभी भाई बहनों के लिए एक प्यारा सा संदेश। सामने दिख रहे रेड सब्सक्राइब बटन को सिर्फ़ एक बार क्लिक अवश्य करें और फैमिली या फ्रेंड में इसे ज़रूर शेयर करें और बेल आइकन को ऑल पर करें ताकि इस चैनल के माध्यम से कोई भी परमात्मा संदेश आप तक सबसे पहले पहुँचे। ओम शांति।
ओम शांति। आज 20 जनवरी 2021 के साकार मधुर महावाक्य हैं। आज मीठे बाप दादा बोले, मीठे बच्चे, सारे कल्प का यह है सर्वोत्तम कल्याणकारी संगम युग। इसमें तुम बच्चे याद की सेकंड से सतो प्रधान बनते हो। बाबा कहते, ये सारे कल्प का ये है सर्वोत्तम कल्याणकारी संगम युग। इसमें तुम बच्चे याद की सेकंड से सतो प्रधान बनते हो। और आज का प्रश्न है, अनेक प्रकार के प्रश्नों की उत्पत्ति का कारण तथा उन सब का निवारण क्या है? अनेक प्रकार के प्रश्नों की उत्पत्ति का कारण तथा उन सब का निवारण क्या है? तो उत्तर में बाबा हमको कह रहे हैं, जब देह अभिमान में आते हो तो संशय पैदा होता है और संशय उठने से ही अनेक प्रकार के प्रश्नों की उत्पत्ति हो जाती है। बाबा कहते, मैंने तुम बच्चों को जो धंधा दिया है, पतित से पावन बनो और बनाओ, इस धंधे में रहने से सब प्रश्न खत्म हो जाएँगे। बाबा ने कहा कि जो अनेक प्रकार के प्रश्न होते हैं वो देह अभिमान के कारण आते हैं, तब डाउट उठता है। तो डाउट से कितने तरह के क्वेश्चंस, वाई, व्हाट, व्हेन, ये सब निकलते हैं। तो बाबा कहते हैं इन सबको छोड़ो, जो मैंने तुम्हें एक काम दिया है ना, पतित से पावन बनो और बनाओ, बस उसमें रहो तो तुम्हारे ये कोई क्वेश्चंस नहीं आएँगे। तो आगे हम मुरली में सुनेंगे बाबा इसको और कैसे हमें समझा रहे हैं। तो आज की मुरली का गीत है, तुम्हें पाके हमने जहां पा लिया है, जमी तो जमी आसमां पा लिया है। ओम शांति। मीठे मीठे रूहानी बच्चों ने गीत सुना।
यह किसने कहा मीठे रूहानी बच्चे? किसने कहा हमें? जरूर रूहानी बाप ही कह सकते हैं। मीठे मीठे रूहानी बच्चे अभी सम्मुख बैठे हैं और बाप बहुत प्यार से समझा रहे हैं। अब तुम जानते हो सिवाय रूहानी बाप के सर्व को सुख शांति देने व सर्व को इस दुख से लिबरेट करने वाला दुनिया भर में और कोई मनुष्य हो ही नहीं सकता। इसलिए दुख में बाप को याद करते हैं। तुम बच्चे सम्मुख बैठे हो, जानते हो बाबा हमको सुख धाम के लायक बना रहे हैं। सदा सुख धाम का मालिक बनाने वाले बाप के सम्मुख आए हैं। अभी समझते हो सम्मुख सुनने और दूर रहकर सुनने में बहुत फर्क है। मधुबन में सम्मुख आते हो, मधुबन मशहूर है। मधुबन में उन्होंने कृष्ण का चित्र दिखाया है, परंतु कृष्ण है नहीं। तुम बच्चे जानते हो इसमें मेहनत लगती है। कृष्ण बनने में, सोलह कला संपूर्ण बनने में मेहनत लगती है। बाबा कहते अपने को घड़ी घड़ी आत्मा निश्चय करना है। मैं आत्मा बाप से वर्षा ले रही हूँ। बाप एक ही समय आता है सारे चक्र में। यह कल्प का सुहावना संगम युग है। इसका नाम रखा है पुरुषोत्तम। यही संगम युग है जिसमें सभी मनुष्य मात्र उत्तम बनते हैं। अभी तो सभी मनुष्य मात्र की आत्माएं तमो प्रधान हैं, सो फिर सतो प्रधान बनती हैं। सतो प्रधान हैं तो उत्तम हैं, तमो प्रधान होने से मनुष्य भी कनिष्ठ बनते हैं। आत्मा तमो प्रधान हो जाएगी तो बाबा कहते हैं मनुष्य भी कनिष्ठ बन जाएंगे, नीच बन जाएंगे। तो अब आप बाप आत्माओं को सम्मुख बैठ समझाते हैं। सारा पार्ट आत्मा ही बजाती है, ना कि शरीर। तुम्हारी बुद्धि में आ गया है कि हम आत्मा असल में निराकारी दुनिया और शांति धाम में रहने वाले हैं। यह किसी को पता ही नहीं है, ना खुद समझा सकते हैं, क्योंकि पता नहीं है तो इसलिए समझा भी नहीं सकते किसी को। तुम्हारी बुद्धि का ताला अब खुला है। तुम समझते हो बरोबर आत्माएं परम धाम में रहती हैं। वह है इनकॉर्पोरियल वर्ल्ड और यह है कॉर्पोरियल वर्ल्ड। यहाँ हम सब आत्माएं एक्टर्स पार्टधारी हैं। पहले पहले हम पार्ट बजाने आते हैं, फिर नंबरवार आते जाते हैं। सभी एक्टर्स इकट्ठे नहीं आ सकते। ड्रामा है ना, तो सभी अपने रोल के हिसाब से, सीन के हिसाब से आएंगे, इकट्ठे कैसे आ जाएंगे? तो बाबा कहते हैं भिन्न भिन्न प्रकार के एक्टर्स आते जाते हैं। सब इकट्ठे तब होते हैं जब नाटक पूरा होता है। लौकिक नाटक में भी देखते हैं ना, जब सारा लास्ट में होता है तो क्या होता है, सब एक्टर्स, सब सीन, क्लाइमेक्स का सीन होता है ना, तब तब सब कुछ सेटल हो जाता है। तो बाबा कहते हैं ऐसे ही जब लास्ट में क्लाइमेक्स का सीन आएगा, जब नाटक पूरा होने वाला होगा तो सब एक्टर्स आ जाएंगे स्टेज पर। अभी तुमको पहचान मिली है, हम आत्मा असल शांति धाम की रहवासी हैं, यहाँ आते हैं पाठ बजाने। बाप सारा समय पाठ बजाने नहीं आते हैं। हम ही पाठ बजाते बजाते सतो प्रधान से तमो प्रधान बन जाते हैं। अभी तुम बच्चों को सम्मुख सुनने से बड़ा मजा आता है, इतना मजा मुरली पढ़ने से नहीं आता। यहाँ सम्मुख होना, बाबा बता रहे हैं कि मधुबन में जब डायरेक्ट हम बाप के सामने बैठते हैं तो उसमें ज्यादा आनंद आता है। तो बाबा कहते हैं इतना मुरली सुनने में भी बच्चों को नहीं आता। तुम बच्चे समझते हो कि भारत गॉड गॉडेस का स्थान था, अभी नहीं है। चित्र देखते हो था जरूर, और कहते चित्र अगर है देखते हो तो फिर लगता है कि हाँ जरूर था। हम वहां के रहवासी थे, पहले पहले हम देवता थे। अपने पार्ट को याद करेंगे कि भूल जाएंगे। बाबा कहते हैं अपना पार्ट याद रखना चाहिए कि भूल जाना चाहिए। बाप कहते हैं तुमने यहाँ यह पार्ट बजाया, यह ड्रामा है। नई दुनिया सो फिर जरूर पुरानी दुनिया होती है। पहले पहले ऊपर से जो आत्माएं आती हैं वो गोल्डन एज में आती हैं। यह सब बातें अभी तुम्हारी बुद्धि में है। तुम विश्व के मालिक महाराजा महारानी थे, तुम्हारी राजधानी थी, अभी तो राजधानी है नहीं। अभी तुम सीख रहे हो, क्या सीख रहे हो? हम राजाई कैसे चलाएंगे। वहां वजीर होते नहीं, राय देने वाले की दरकार ही नहीं। वह तो श्रीमत द्वारा श्रेष्ठ से श्रेष्ठ बन जाते हैं, फिर इनको दूसरे कोई से राय लेने की दरकार नहीं है। अगर कोई से राय ले तो समझा जाएगा उनकी बुद्धि कमजोर है। अभी जो श्रीमत मिलती है वह सतयुग में भी कायम रहती है। बाबा कहते हैं पुरुषार्थ तो आप अभी कर रहे हो ना, अभी जो आपको श्रीमत मिल रही है वो आपको सतयुग में भी रहेगी, याद रहेगी, आप उसी अनुसार चलते रहोगे। बाबा कहते अभी तुम समझते हो पहले पहले बरोबर इन देवी देवताओं का आधा कल्प राज्य था। अब तुम्हारी आत्मा रिफ्रेश हो रही है। यह नॉलेज परमात्मा के सिवाय कोई भी आत्माओं को दे न सके। ये ऐसी नॉलेज बाप के सिवाय कोई और दे ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि किसी को है ही नहीं। स्वयं बाप ही बताते हैं अपने बारे में।
तो बाबा कहते अभी तुम बच्चों को देही अभिमानी बनना है। शांति धाम से आकर यहाँ तुम टॉकी बने हो। टॉकी होने बगैर कर्म हो ना सके। बाबा कहते शांति धाम में तो स्टिलनेस है, शांति है। वहां से आप नीचे आत्माएं साकार वतन में आए हो, मनुष्य लोक में आए हो, तो वहां पर टॉकी है, हम बोलते हैं, आवाज है, मूवमेंट है। बाबा कहते टॉकी होने के बगैर कर्म ना हो सके, यानी कि बिना आवाज के, बिना मूवमेंट के कोई भी काम नहीं हो सकता। तो इसीलिए बाबा कहते ये सब बड़ी समझने की बातें हैं। जैसे बाप में सारा ज्ञान है, वैसे तुम्हारी आत्मा में भी ज्ञान है। आत्मा कहती है हम एक शरीर छोड़ संस्कार अनुसार फिर दूसरा शरीर लेता हूँ। पुनर्जन्म भी जरूर होता है। आत्मा को जो भी पार्ट मिला हुआ है वह बजाती रहती है। संस्कारों अनुसार दूसरा जन्म लेते रहते हैं। आत्मा की दिन प्रतिदिन प्योरिटी की डिग्री कम होती जाती है, क्योंकि आत्मा कर्म में आती है ना, यूज होती है उसकी सारी शक्तियां और गुण, तो जितना जितना कोई चीज यूज होती है उसकी वैल्यू कम होती जाती है, डेप्रिसिएशन होती जाती है ना। तो ऐसे ही आत्मा भी डेप्रिसिएट हो, होती जाती है, उसकी भी वैल्यू कम होती जाती है। तो बाबा कहते हैं पतित अक्षर द्वापर से काम में लाते हैं। द्वापर से ही ये पतित अक्षर बाबा कहते हैं यूज में आता है। फिर भी थोड़ा सा फर्क जरूर पड़ता है। तुम नया मकान बनाओ, एक मास के बाद कुछ जरूर फर्क पड़ेगा। अभी तुम बच्चे समझते हो, क्या समझते हैं हम कि बाबा हमको वर्षा दे रहे हैं। बाप कहते हैं हम आए हैं तुम बच्चों को वर्षा देने। तो बाबा कहते हैं मीठे बच्चे, जितना जो पुरुषार्थ करेगा उतना पद पाएगा। बाप के पास कोई फर्क नहीं है। बाप जानते हैं, क्या जानते हैं? हम आत्माओं को वो पढ़ाते हैं। आत्मा का हक है बाप से वर्षा लेने का। बाबा को पता है क्योंकि सब बच्चे हैं ना, तो सबका हक है वर्षा लेने का बाप से। बाबा कहते हैं इसमें मेल फीमेल की दृष्टि यहाँ नहीं रहती, यहाँ पर तो बाबा हमको आत्मा रूप में देखते हैं। तो वहां पर मेल फीमेल स्त्री पुरुष का कोई भान नहीं है। बाबा इस दृष्टि से हमें देखते ही नहीं है। बाबा कहते तुम सब बच्चे हो, बाप से वर्षा ले रहे हो। सभी आत्माएं ब्रदर्स है जिनको बाप पढ़ाते हैं, वर्षा देते हैं। बाप ही रूहानी बच्चों से बात करते हैं। क्या बात करते हैं बाबा? कहते हैं हे लाडले मीठे सिकलदे बच्चों, तुम बहुत समय पाठ बजाते बजाते अब फिर आकर मिले हो अपना वर्षा लेने के लिए। तो बाबा कहते यह भी ड्रामा में नूंध है।
शुरू से लेकर पार्ट नूंधा हुआ है। तुम एक्टर्स पार्ट बजाते, एक्ट करते रहते हो। आत्मा अविनाशी है, इसमें अविनाशी पार्ट नूंधा हुआ है। शरीर तो बदलता रहता है, बाकी आत्मा सिर्फ पवित्र से अपवित्र बनती है, पतित बनती है। सतयुग में है पावन, इसको कहा जाता है पतित दुनिया। अब की दुनिया को क्या कहा जाता है? बाबा कहते कलयुग है, पतित दुनिया है। जब देवताओं का राज्य था तो वाइसलेस थी, वाइसलेस वर्ल्ड थी, अभी नहीं है। मतलब निर्विकारी दुनिया थी वो देवताओं की दुनिया। तो बाबा कहते वो अभी तो है नहीं। यह खेल है ना, नई दुनिया सो पुरानी दुनिया, पुरानी दुनिया फिर नई दुनिया। बाबा कहते ये खेल है, नए से पुराना, पुराने से फिर नया। अभी सुखधाम स्थापन होता है, बाकी सब आत्माएं मुक्ति धाम में रहेंगी। अभी यह बेहद का नाटक आकर पूरा हुआ है, सब आत्माएं मच्छरों मिसल जाएंगी। इस समय कोई भी आत्मा आए तो पतित दुनिया में उनकी क्या वैल्यू होगी? बाबा कहते अगर कोई आत्मा अब आ भी जाए उसकी क्या वैल्यू करेंगे? कोई वैल्यू करेगा ही नहीं। क्यों? क्योंकि सभी तो पतित हैं। तो वैल्यू उनकी है जो पहले पहले नई दुनिया में आते हैं। तुम जानते हो जो नई दुनिया थी फिर वही पुरानी बनी है। नई दुनिया में हम ही देवी देवता थे, वहां दुख का नाम नहीं था। बाबा कहते यहाँ तो अथाह दुख है। बाप आकर दुख की दुनिया से लिबरेट करते हैं। यह पुरानी दुनिया बदलनी जरूर है। तुम समझते हो बरोबर हम सतयुग के मालिक थे, फिर चौरासी जन्मों के बाद ऐसे बने हैं। बाबा कहते पहले नहीं थे हम ऐसे, धीरे धीरे आत्मा गिरती गिरती पूरे चौरासी जन्मों के बाद अब ऐसी हालत में आ गई है। बाबा कहते अब फिर बाप कहते हैं मुझे याद करो तो तुम स्वर्ग के मालिक बनेंगे। तो हम क्यों ना अपने को आत्मा निश्चय करें और बाप को याद करें, तो करना चाहिए ना हमें। तो बाबा कहते कुछ तो मेहनत करनी होगी ना, राजाई पाना कोई सहज थोड़ी है। बाप को याद करना है, यह माया का वंडर है जो घड़ी घड़ी तुमको भुला देती है। देखो हम सब बच्चे चाहते तो हैं कि हम बाप समान बने, याद में रहें, लेकिन माया भी बहुत प्रबल है, वो हमको भुला देती है। तो बाबा कहते हैं उसके लिए क्या करना चाहिए? उपाय रचना चाहिए। ऐसे नहीं मेरा बनने से याद जम जाएगी। बाबा कहते हैं ऐसे नहीं होगा, आप मुझ पर निश्चय हुआ तो तुम बस मेरी याद में ही समा जाओगे। बाबा कहते नहीं। बाकी पुरुषार्थ क्या करेंगे? बाबा कहते हैं पुरुषार्थ तो करना ही पड़ेगा, पर क्या करेंगे? जब तक जीना है पुरुषार्थ करना है, ज्ञान अमृत पीते रहना है। ज्ञान अमृत अर्थात मुरली सुनते रहना है, ज्ञान को सुनना है, उसको धारण करना है। बाबा कहते यह भी समझते हो हमारा यह अंतिम जन्म है।
इस शरीर का भान छोड़ देही अभिमानी बनना है। ग्रस्त व्यवहार में भी रहना है, पुरुषार्थ जरूर करना है। देखो बाबा कहते गृहस्थी में भी रहना है, अपने घर परिवार में रहना है, पूरी जिम्मेदारियां निभानी है और उसके साथ साथ पुरुषार्थ भी करना है और जरूर करना है। सिर्फ अपने को आत्मा निश्चय कर बाप को याद करो। बाबा कहते करना क्या है, अपने को क्या निश्चय करना है कि मैं आत्मा हूँ। कोई लेबल नहीं साथ में रहना चाहिए कि मैं फलां हूँ, मैं डॉक्टर हूँ, मैं इंजीनियर हूँ, मैं जज हूँ, मैं एडवोकेट हूँ। बाबा कहते ऐसा कोई टाइटल अपने पर नहीं रखना। क्या रखना है, क्या निश्चय करना है कि मैं आत्मा हूँ और उस परम पिता परमात्मा को याद करना है, बस यही काम है। तो अगर मैं अपने को आत्मा निश्चय करूंगी तब यही तो है ना देही अभिमानी होने की प्रैक्टिस। तो बाबा कहते हैं त्वमेव माता पिता त्वमेव, यह सब है भक्ति मार्ग की महिमा। तुमको सिर्फ एक अल्फ को याद करना है, एक ही मीठी सैक्रिन है और सब बातें छोड़ एक सैक्रिन अर्थात एक बाप को याद करो। अभी तुम्हारी आत्मा तमो प्रधान बनी है, उनको सतो प्रधान बनाने के लिए याद की यात्रा में रहो। सबको यही बताओ, बाप से सुख का वर्षा लो। बाबा कहते सबको बताओ, सबको सुख का वर्षा दो। सुख होता ही है सतयुग में। सुख धाम स्थापन करने वाला बाबा है। बाप को याद करना है बहुत सहज, परंतु माया का ऑपोजिशन बहुत है, इसलिए कोशिश कर मुझ बाप को याद करो तो खाद निकल जाएगी। सेकंड में जीवन मुक्ति गाया जाता है। हम आत्मा रूहानी बाप के बच्चे हैं, वहां के रहने वाले हैं। फिर हमको अपना पार्ट रिपीट करना है। इस ड्रामा के अंदर सबसे जास्ती हमारा पार्ट है। क्यों? क्योंकि हम ही तो देवी देवता बनने वाले हैं ना, तो सतयुग के आदि में हम ही आएंगे। तो बाबा कहते आपका ही सबसे ज्यादा पार्ट है। क्यों? क्योंकि हम हीरो पार्टधारी हैं। तो बाबा कहते सुख भी सबसे जास्ती हमको मिलेगा। बाप कहते हैं तुम्हारा देवी देवता धर्म बहुत सुख देने वाला है और बाकी सब शांति धाम में ऑटोमेटिकली चले जाएंगे, हिसाब किताब चुकतू करके। जास्ती विस्तार में हम क्यों जाएं? बाप आते ही हैं सबको वापस ले जाने। मच्छरों से दृष्ट सबको ले जाते हैं। सतयुग में बहुत थोड़े होते हैं। यह सारी ड्रामा में नूंध है। शरीर खत्म हो जाएंगे, आत्मा जो अविनाशी है वह हिसाब किताब चुकतू कर चली जाएगी। ऐसे नहीं कि आत्मा आग में पड़ने से पवित्र होगी। बाबा कहते आत्मा को याद रूपी योग अग्नि से ही पवित्र होना है।
कैसे आत्मा पवित्र होगी? बाबा कहते ये नहीं कि आग में पड़ गई तो पवित्र हो जाएगी। याद रूपी अग्नि, योग अग्नि। बाबा कहते योग ही अग्नि है। यह फिर उन्होंने नाटक बन बैठ बनाए हैं। सीता आग से पार हुई। बाबा कहते आग से कोई थोड़े ही पावन होना है। बाप समझाते हैं, तुम सब सीताएँ इस समय पतित हो, रावण के राज्य में हो। रावण अर्थात विकार। बाबा कहते आप विकारों में फंसी हुई हो तो कैसे पवित्र होगी विकारों से निकलकर? एक बाप की याद से तुमको पावन बनना है। राम एक ही है। अग्नि अक्षर सुनने से समझते हैं आग से पार हुई। कहाँ योग अग्नि, कहाँ वह। आत्मा परमात्मा परम पिता परमात्मा से योग रखने से ही पतित से पावन होगी। रात दिन का फर्क है। हेल में सब सीताएँ रावण की जेल में शोक वाटिका में हैं। यहाँ का सुख तो काग विष्ठा के समान है, भेंट की जाती है। स्वर्ग के सुख तो अथाह है। और कहते स्वर्ग में तो अथाह सुख है, गिने भी नहीं जा सकते। तुम आत्माओं की अभी शिव साजन के साथ सगाई हुई है, तो आत्मा फीमेल हुई ना। तो बाबा कहते आप, मैं शिव साजन हूँ तो आप सबकी मेरे साथ सगाई हो गई। तो बाबा ने इस पॉइंट ऑफ व्यू से कहा कि आत्माएँ फीमेल हैं। शिव बाबा कहते हैं मुझे याद करो तो तुम पावन बन जाएँगे। शांति धाम जाएँ फिर सुख धाम में आ जाएँगे। तो बच्चों को ज्ञान रत्नों से झोली भरनी चाहिए, कोई भी प्रकार का संशय नहीं ले आना चाहिए। देह अभिमान में आने से फिर अनेक प्रकार के प्रश्न उठते हैं। फिर बाप जो धंधा देते हैं वह करते नहीं हैं। मूल बात है हमको पतित से पावन बनना है, दूसरी बातें छोड़ देनी चाहिए। राजधानी की जैसी रस्म रिवाज होगी वह चलेगी, जैसे महल बनाए होंगे वैसे बनाएँगे। मूल बात है पवित्र बनने की। बुलाते भी हैं हे पतित पावन, पावन बनने से सुखी बन जाएँगे। सबसे पावन है देवी देवताएँ। बाबा कहते अभी तुम 21 जन्म के लिए सर्वोत्तम पावन बनते हो, उसको कहा जाता है संपूर्ण निर्विकारी पावन। तो बाबा कहते तो बाप जो श्रीमत देते हैं उस पर चलना चाहिए, कोई भी संकल्प उठाने की दरकार नहीं। बाबा ने कहा मीठे बच्चे, पहले हम पतित से पावन तो बने।
पुकारते भी हैं, क्या बुलाते हैं हम बच्चे? हे पतित पावन आओ, हमें पावन बनाओ। बाबा कहते हैं परंतु समझते कुछ भी नहीं, यह भी नहीं जानते कि पतित पावन कौन है। यह है पतित दुनिया और वह है पावन दुनिया। बाबा कहते मुख्य बात है ही पावन बनने की, तो पावन कौन बनाएंगे यह कुछ भी पता नहीं है। पतित पावन कह बुलाते हैं, परंतु बोलो तुम पतित हो तो बिगड़ पड़ेंगे। बाबा कहते अगर हम उनको कहे ना कि पतित तो तुम हो तो वो बिगड़ पड़ेंगे। आपको ऐसे बोलने की क्या जरूरत पड़ी थी, आपको हिम्मत कैसे हुई ऐसे बोलने की? बाबा कहते कोई भी अपने को विकारी तो समझता ही नहीं है। सब कहते हैं गृहस्थी में तो सब थे, राधे कृष्ण लक्ष्मी नारायण को भी बच्चे थे ना। तो बाबा कहते वहां योग बल से बच्चे पैदा होते हैं, यह भूल गए हो। बाबा कहते उनको वाइसलेस वर्ड स्वर्ग कहा जाता है, वह है शिवालय। बाबा ने कहा कि वहां योग बल से संतान उत्पन्न होती है। मीन्स हमारे संकल्प ही इतने श्रेष्ठ होंगे कि संकल्प मात्र से ही, बाबा कहते हैं कि योग बल से ही बच्चे पैदा होंगे। यह भूल गए हो, उसको वाइसलेस वर्ड स्वर्ग कहा जाता है, वह है शिवालय। बाप कहते हैं पतित दुनिया में एक भी पावन नहीं है। अभी पतित है तो उसमें पावन नहीं हो सकता, और पावन दुनिया में एक भी पतित नहीं हो सकता। तो बाबा कहते हैं यह बाप तो बाप, टीचर और सतगुरु है जो सबको सदगति देते हैं। वह तो एक गुरु चला गया, फिर बच्चे को गद्दी देंगे। बाबा कहते अब कैसे सदगति में ले जाएंगे वो? जो लौकिक गुरु चला जाता है तो उसके बच्चे को गद्दी दे देते हैं। तो बाबा कहते वो हमको कैसे सदगति में लेके जाएगा? सर्व का सदगति दाता एक ही है। सतयुग में सिर्फ देवी देवता होते हैं, बाकी इतनी सब आत्माएं शांति धाम में चली जाएंगी। रावण राज्य से छूट जाते हैं, बाप सबको पवित्र बनाकर ले जाते हैं। पावन से फिर फट से कोई पतित नहीं बनते। बाबा कहते प्योर बन गई आत्मा और एकदम से पतित नहीं बनेगी। नंबरवार उतरते हैं, सतो प्रधान से सतो रजो तमो। बाबा कहते तुम्हारी बुद्धि में चौरासी जन्मों का चक्र बैठा है, बैठा है ना, हमको अब समझ में आ गया। बाबा कहते तुम जैसे अब लाइट हाउस हो, ज्ञान से इस चक्र को जान गए हो कि यह चक्र कैसे फिरता है। अभी तुम बच्चों को और सबको रास्ता बताना है। सब नहीं आए हैं, तुम पायलट हो रास्ता बताने वाले। सबको बोलो आप शांति धाम सुख धाम को याद करो, कलयुग दुख धाम को भूल जाओ। बाबा कहते अच्छा मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते।
हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादाजी को दिलवा जान सिकवा प्रेम से नमस्ते। ओम शांति। प्यारे बाबा, मीठे बाबा, मेरे बाबा, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया बाबा। धारणा के लिए मुख्य सार है। पहला पॉइंट, बाबा ने कहा मीठे बच्चे जब तक जीना है ज्ञान अमृत पीते रहना है, अपनी झोली ज्ञान रत्नों से भरनी है, संशय में आकर कोई प्रश्न नहीं उठाने हैं। और दूसरा, योग अग्नि से आत्मा रूपी सीता को पावन बनाना है, किसी बात के विस्तार में जास्ती ना जाकर देही अभिमानी बनने की मेहनत करनी है, शांति धाम और सुख धाम को याद करना है। और आज का वरदान है, देही अभिमानी स्थिति में स्थित हो सदा विशेष पाठ बजाने वाले संतुष्ट मणि भव। देही अभिमानी स्थिति में स्थित हो सदा विशेष पाठ बजाने वाले संतुष्ट मणि भव। बाबा ने कहा जो बच्चे विशेष पाठधारी हैं उनकी हर एक्ट विशेष होती, कोई भी कर्म साधारण नहीं होता। साधारण आत्मा कोई भी कर्म देह अभिमानी होकर करेगी और विशेष आत्मा देही अभिमानी बनकर करेगी। बाबा कहते कोई जो साधारण आत्मा है वो कर्म देह अभिमान में आकर करेगी कि मैं बहुत फेमस डॉक्टर हूँ, मैं इंजीनियर हूँ। बाबा कहते उसको अभिमान होगा। और जो विशेष आत्मा होगी वो देही अभिमानी बनकर करेगी, क्योंकि वो आत्मिक स्थिति में रहकर करेगी। बाबा कहते हैं जो देही अभिमानी स्थिति में स्थित रहकर कर्म करते हैं वे स्वयं भी सदा संतुष्ट रहते हैं और दूसरों को भी संतुष्ट करते हैं, इसलिए उन्हें संतुष्ट मणि का वरदान स्वतः प्राप्त हो जाता है। और आज का स्लोगन क्या है? बाबा ने कहा मीठे बच्चे प्रयोगी आत्मा बन योग के प्रयोग से सर्व खजाने को बढ़ाते चलो। प्रयोगी आत्मा बन योग के प्रयोग से सर्व खजानों को बढ़ाते चलो। ओम शांति।